हेलो दोस्तों, मैं आपका फार्मासिस्ट राघव आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। दोस्तों, इस चैनल पर जो भी वीडियोस बनाई जाती हैं वो सिर्फ इंफॉर्मेशनल पर्पस के लिए बनाई जाती हैं। बाकी अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी होती है तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। तो दोस्तों, आज जो टॉपिक हम कवर करने वाले हैं उसमें हम बात करेंगे कि जैसे अगर घर में पूजा पाठ होती है या फिर कोई फंक्शंस होता है तो लेडीज़ को समटाइम दिक्कत होती है, जैसे पीरियड्स हो रहे होते हैं तो उनको डिले करने के लिए उनको समटाइम कोई मेडिसिन्स रिक्वायर्ड होती हैं, क्योंकि हमारे कल्चर में पूजा पाठ में इसको सही नहीं माना जाता है, इसलिए उसको डिले करने के लिए कुछ ना कुछ उनको रिक्वायरमेंट होती है। तो आज हम इस वीडियो में डेप्थ में बात करेंगे कौन-कौन सी मेडिसिन्स आप इसके लिए यूज़ कर सकते हैं, तरीका क्या होगा यूज़ करने का, और मार्केट में किस किस नाम से आपको इजीली अवेलेबल हो सकती है और कितना प्राइसिंग आपको इसका चुकाना पड़ेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को करते हैं शुरू। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके प्राइमरी ब्रांड के बारे में। जैसे कि मैं आपसे बता दूं, ये Primolut N के नाम से आपको इजीली कहीं भी मिल जाएगी। अगर इस नाम से नहीं मिलती है तो आप ये नाम भी देख सकते हैं, Regestrone नाम से आपको कहीं भी मिल सकती है आसानी से, 5 mg स्ट्रेंथ में ज़्यादातर आती है। और नॉरजेस्ट के नाम से भी मिल सकती है, गाइनासेट के नाम से भी आपको इजीली कहीं भी मिल सकती है। तो आप इन चारों पांचों नामों को ट्राई कर सकते हैं। अब अगर हम बात करते हैं इसके composition के बारे में, इसके अंदर होता है Norethisterone 5 mg स्ट्रेंथ के साथ में। और अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो जो इसका प्राइमरी ब्रांड है Primolut N, उसकी कॉस्टिंग आपको 57 रुपीज़ का स्ट्रिप पड़ता है 10 टैबलेट्स का। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इसके सबसे मेन पॉइंट के बारे में, इसको यूज़ किस तरह से करना है आपको अपने पीरियड्स को डिले करने के लिए। तो दोस्तों, मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूँ, ये सिर्फ इन्फॉर्मेशनल पर्पस के लिए है। अगर ऐसी कोई दिक्कत होती है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, क्योंकि बॉडी टू बॉडी हर दवाई अलग तरह से एक्ट करती है। जो जनरली यूज़ किया जाता है, जैसे इसकी एक टैबलेट को आपको जो आपकी पीरियड्स की डेट होती है उससे 4 दिन पहले से स्टार्ट करना है, दिन में 3 बार खाना खाने के बाद में, मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग में। और इसको आपको इस प्रोसेस को तब तक कंटिन्यू रखना है जब तक आप अपने पीरियड्स को डिले करना चाहते हैं। बट मैं आपसे यही रिकमेंड करना चाहूँगा, 1 वीक मैक्सिमम से मैक्सिमम 14 डेज बोले तो 2 वीक तक ही आप इसको यूज़ करें, अदरवाइज़ फिर ये साइड इफ़ेक्ट्स भी शो करने लगता है और बॉडी उसकी हैबिचुअल होने लगती है, जिससे कि पेशेंट को दिक्कत भी हो सकती है। तो दोस्तों, थोड़ा सा ध्यान दें इसको, क्योंकि इसका खाने का जो प्रोसीजर है वही सबसे मेन होता है। मैं आपको रिपीट कर देता हूँ पीरियड्स बोले तो डेट से आपको तीन से चार दिन पहले स्टार्ट करना है, मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग में वन टैबलेट आफ्टर फूड, मतलब खाना खाने के बाद में। और तब तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं जब तक आप अपने पीरियड्स को डिले करना चाहते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो, हेल्पफुल रही हो। लेकिन अगर आपको कोई भी दिक्कत परेशानी होती है अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। सेल्फ मेडिकेशन को मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता, Disclaimer में भी आपको मिल जाएगा। ऐसी ही और मेडिसिनल इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल पर बने रह सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में आप क्वेरी भी डाल सकते हैं अपनी, और कोई सजेशन है तो आप वो भी बता सकते हैं। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखें।